अब इस कहानी का Anticlimax बस आने ही वाला है। पुलिस लड़की को ढूंढती हुई जो है गुड़गांव जा पहुँची और गुड़गांव की एक खास लोकेलिटी में जिस जगह पर ये वाईफाई इंस्टॉल्ड था, पुलिस ने उस जगह को भी आइडेंटिफाई कर लिया। और जब पुलिस वहाँ पहुँची तो वहाँ पुलिस को 31 साल का एक नाइजीरियाई नागरिक मिला जिसका नाम ओकोरापोर है। तो ओकोरापोर को जब पुलिस ने वहाँ देखा और पकड़ा और उससे पूछा कि ये वाईफाई तुम्हारे यहाँ लगा है, इस नंबर से कुछ रोज़ पहले एक कॉल की गई थी अमेरिका में, एक लड़की किडनैप हुई है, तो उस नाइजीरियाई शख्स ने पहले पुलिस को झूठी सच्ची कहानियाँ सुनाने की पूरी कोशिश की। लेकिन जब पुलिस ने पिन पॉइंट तरीके से लोकेशन के सबूत के साथ और वाईफाई जो जहाँ पर भी इंस्टॉल्ड था उसके भी आईपी एड्रेस के साथ पुलिस ने जब उसको उसका उसका एनकाउंटर किया, उसे कन्फ्रंट किया, तो उस नाइजीरियाई नौजवान ने यह माना कि हाँ, जिस लड़की के किडनैपिंग की आप बात कर रहे हैं, उस वो लड़की जो है वो मेरी जानकार है और वो मेरी गर्लफ्रेंड है। और सच तो यह है कि उसको किडनैप नहीं किया गया था, बल्कि वो मेरे साथ ही यहाँ पर रह रही थी। अब जब पुलिस ने यह बात सुनी तो फिर पुलिस ने उस लड़की को भी ओकोरापोर के जरिए जो है लोकेट किया और उसे जो है हिरासत में लिया। इस तरह वो अमेरिकी लड़की और वो ओकोरापोर नाम का उसका जो बॉयफ्रेंड है, वो दो लोग दिल्ली पुलिस की हिरासत में आए और ये पता चला कि ये लड़की जो है वो ग्रेटर नोएडा में ही रहती है, लेकिन गुड़गांव में अपने दोस्त के पास, अपने उस बॉयफ्रेंड के पास आती जाती रहती है। और ग्रेटर नोएडा में उसका जो पता है वो एक और होटल है और उस होटल का नाम है इंपीरिया रेसिडेंसी। तो रेडिसन ब्लू होटल का इसने एड्रेस ज़रूर दिया था, लेकिन ये इंपीरिया रेसिडेंसी में रहती थी और ये लगातार गुड़गांव आती जाती रहती थी और यहाँ पिछले कई महीनों से रह रही थी। लेकिन अब सवाल यह है कि अगर इस लड़की को अगवा नहीं किया गया और उसके साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, कोई रेप नहीं हुआ, तो इस लड़की ने इतनी बड़ी साजिश कैसे और क्यों रची? और सबसे बड़ी बात यह भी है कि इस लड़की ने अपने माँ को फ़ोन करके खुद को बहुत ही डेस्टिट्यूट, जिसे कहते हैं ना, पीड़ित अवस्था में खुद को उसने दिखाया, पोर्ट्रे करने की कोशिश की। और जब वो अपनी दर्द भरी कहानी बता रही थी तो उसका मोबाइल फ़ोन किसी ने छीन लिया। इन सब कहानी के पीछे का रहस्य क्या है? तो पुलिस ने जब इन दोनों को आमने सामने बिठाकर क्रॉस इंटरोगेशन किया तो लड़का और लड़की दोनों ने जो कहानी बताई वो कुछ यूँ है। इनका कहना था कि इनके पास ये जब भी यहाँ दिल्ली में आते हैं, मिलते हैं तो काफ़ी मौज मस्ती करते हैं, लेकिन यहाँ अब उन दोनों के पैसे ख़त्म हो गए थे। ये जो क्लो मैकलघन है, इसके घर के लोग काफ़ी वेल ऑफ हैं अमेरिका में। उसे ये लगा कि उसकी माँ से अगर सीधे तरीके से और पैसे मांगे जाएं तो शायद वो न दे, तो ऐसे में अगर वो किडनैपिंग की कहानी सुनाकर थोड़ी सिंपैथी बटोर सकेगी तो शायद उसकी माँ उसे पैसे दे देगी। हो सकता है कि इस कहानी के अगले चरण में ये लड़की जो है उस अपनी माँ से कुछ रुपए मांगती, चाहे वो रैंसम के फॉर्म में मांगती या जैसे भी मांगती, नहीं पता है क्योंकि उससे पहले ही भांडा फूट गया। लेकिन इनकी प्लानिंग ये थी कि ये दोनों बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड मिलकर अमेरिका में मैकलगन की जो माँ है सैंड्रा, उससे एक मोटी रकम वसूलने वाले थे और उसके लिए इन दोनों ने ये पूरा खेल रचा था। और न सिर्फ खेल रचा बल्कि भारत की जो पुलिस है, दिल्ली की पुलिस है, उसको बिल्कुल जिसे कहते हैं ना 360 डिग्री में नचा दिया बुरी तरह से, क्योंकि व्हाट्सएप कॉल का इस्तेमाल करना, ऑल्टरनेटिव नंबर यूज़ करना, अपने मोबाइल से इंटरनेट यूज़ ना करके किसी और का वाईफाई यूज़ करना, फिर फेक स्टोरीज क्रिएट करना और ये दिखाना कि किसी के कब्जे में लड़की है, पीछे से कोई मोबाइल छीन ले रहा है। तो एक इस तरह का माहौल इन लोगों ने बनाया जिसे पुलिस भी जो है वो कुछ देर के लिए, जिसे कहते हैं कि चक्कर में पड़ गई थी। लेकिन दिल्ली पुलिस भी माहिर है, साइबर एक्सपर्ट्स इस टीम में होते हैं, तो बड़ी भारी भरकम टीम ने इस मामले को इन्वेस्टिगेट किया। और बेशक आपको कहानी मैंने इतने मिनटों में सुनाई हो, लेकिन इस कहानी का एक और ख़ास पहलू ये है कि जब रिपोर्ट अमेरिकी दूतावास की तरफ से इस लड़की को अगवा किए जाने से रिलेटेड दर्ज की गई, उसके महज 24 घंटे के अंदर पुलिस ने इस केस को सक्सेसफुली क्रैक कर लिया और इन दोनों को पकड़ लिया। अब जब इन दोनों से पूछताछ हुई तो ये भी पता चला कि ये सिर्फ अपहरण की झूठी कहानी नहीं, बल्कि इनका वीज़ा जो है इंडिया का वो भी लैप्स हो चुका था। शायद इन दोनों में से एक का पासपोर्ट का जो टेन्योर होता है, टाइम फ्रेम होता है, वो भी लैप्स हो चुका था। तो इस तरह ये इलीगल तरीके से जो है वो भारत में रह भी रहे थे। तो जब कहते हैं ना कि जब एक बार पोल खुलती है तो सारे गुनाहों की पोल पट्टी खुलने लगती है, तो इस बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड की जोड़ी के सारे पोल पट्टी खुलने लगी। अब पुलिस ने इनको इंटरसेप्ट करने के बाद इन पर जो है वो लीगल प्रोसीडिंग, कानूनी कार्रवाई इन पर की और उस इसके बाद इन दोनों को यहाँ से डिपोर्ट करने की प्रक्रिया में पुलिस फिलहाल है। तो ये पूरी कहानी है और मुझे लगता है कि जब तक आप ये कहानी सुन रहे हैं या सुनेंगे तब तक शायद इनको डिपोर्ट कर भी दिया गया होगा, या हो सकता है कि अगर भारत में जो कानूनों कानून टूटा है फर्जी केस दर्ज करने के मामले में, अगर उस पर इनको प्रोसिक्यूट किया जाए तो हो सकता है इनको जेल भेजा जाएगा। तो इसके बारे में मुझे एग्जैक्ट जानकारी नहीं है कि इनका मौजूदा ठिकाना भी क्या है, क्या ये भारत में जेल में है जिन्होंने फिक्टिशियस क्राइम की स्टोरी क्रिएट की, झूठी कहानी बनाई, या फिर इनको यहाँ से वापस उनके देश भेज दिया गया है, डिपोर्ट कर दिया गया है। ये बात जो है वो जानने वाली है, जिसकी फ़िलहाल मुझे जानकारी नहीं है। रिसर्च मैंने की ज़रूर, लेकिन इसके बारे में अप टू डेट जानकारी वो फाइनल मुझे मिल नहीं पाई। लेकिन इतना मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि जुर्म का अंजाम जो है वो अच्छा नहीं होता। इस कहानी से भी वो बात एक बार फिर साबित हुई और इस कहानी का क्लाइमेक्स नहीं बल्कि Anticlimax था, जिसमें विक्टिम ही जो है वो कल्प्रिट निकले। और hats off to Delhi police जिसने इतनी मुस्तैदी से इस मामले की जांच की, क्योंकि विदेश के सामने भी हमारी छवि और इमेज का सवाल था, तो दिल्ली पुलिस ने उसको अच्छी तरह से अपहोल्ड किया, बनाए रखा। अब बात जो है हमारी जो परिपाटी है, हम वीडियोस के बाद जो हमारा प्रीवियस वीडियो होता है उसके कमेंट्स हम पढ़ते हैं, कुछ आप लोगों के नाम पढ़ते हैं, तो उस केस उसके बारे में आज हम फिर से हाजिर हुए हैं। जो पिछली हमारी कहानी थी वो ये था कि 30 साल बाद कैसे खून के एक बूंद से एक मर्डर केस को पुलिस ने सुलझाने में कामयाबी हासिल की। अमेरिका का मामला था जिसमें डीएनए रिपोर्ट आने के बाद वो केस खुला था। तो उस कहानी पर बहुत सारे लोगों ने जो है आ, कमेंट किए हैं। सबसे पहले विनीत रैना जी का कमेंट है, वो पूछ रहे हैं कि सुप्रतिम बनर्जी अगर डीएनए ना मिला फिर क्या? देखिए ये तो रैना साहब मैं यही कहूँगा कि अगर डीएनए ना मिला होता तो शायद इस गुनहगार को कभी सज़ा नहीं होती, क्योंकि डीएनए ब्लड सैंपल तो पुलिस ने इकट्ठा करके रख लिया था। आप सोचिए अमेरिका की पुलिस है, मतलब उनकी भी दाद देनी होगी कि 30 साल पहले उन्होंने खून का एक कतरा जो है महफूज रखा था, सुरक्षित रखा था, और उससे 30 साल बाद डीएनए एक्सट्रैक्ट करके पुलिस ने जो है उस मामले में फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स और पुलिस ने गुनहगारों को पकड़ा। लेकिन अगर ये ब्लड सैंपल या ब्लड ड्रॉप नहीं मिला होता तो शायद इस मामले यह मामला कभी सामने नहीं आता। लालमैन रविदास, लालमैन रविदास के नाम से है और इन्होंने लिखा है कि आपके पास टेक्नोलॉजी है मगर मैं जानता हूँ कि तुम ना ही इंक्वायरी करोगे। पता नहीं ये क्या कहना चाहते हैं, लेकिन इनका ये कहना है कि आपके पास टेक्नोलॉजी है लेकिन वो जानते हैं कि हम इंक्वायरी नहीं करेंगे। तो ये बात इन्होंने किसके लिए कही? मतलब आपके पास अगर हमारे लिए कह रहे हैं तो हम तो इंक्वायरी करने वाले हैं भी नहीं, आप समझ सकते हैं, और नहीं हमारे किसी टेक्नोलॉजी की बात हो रही है। अगर आप भारत की पुलिस के लिए कह रहे हैं तो मैं फिर इस पर कोई अपनी राय नहीं देना चाहूँगा। मैं बस ये कहूँगा कि हर केस स्टडी अलग है, पुलिस कुछ मामलों में बहुत सिंसियरली काम करती है और कुछ मामलों में जो है पुलिस लापरवाही भी करती है। इसके अलावा जल्दी से कुछ नाम आप लोगों के लेना चाहूँगा। सिमरन कौर जी का कमेंट आया है, शोभना शाह जी हैं, दिजित टीएमजी है, विवेक मिश्रा जी, सिमरन जी, भारत सिंह, दीपा राम, साजिद मिर्जा साहब, Sunil Ahire, ultra gamer, DJ team 14, Gladson Jeremias और Pradeep Bhambu RMG, Vikas Patel, Robin Hood Hoodie, Subhadra Ganguly, Rhythm Divine, Jeevan Pathak, Candid Fellow, Vijendra ji, Refresher ABC, Parup Shrestha ji, Sahil Mahar साहब, अतीक सिंह और लवकुश वर्मा, प्रोबीर चट्टोराज। बहुत सारे हमारे दर्शक जो है लगातार कमेंट्स करते हैं, स्टोरी के बारे में भी बात करते हैं और मेरी जो स्टोरीज होती है उस उसमें मेरी भी बड़ी हौसला अफजाई करते हैं, तो मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ आप लोगों का। अब मैं एक और ख़ास बात आप सबको बताना चाहता हूँ। मैं जैसा कि आप सब जानते हैं दिवाली करीब है, सबसे पहले तो आप लोगों को शुभकामनाएं। और इस बार दिवाली में मैं अपने होम टाउन झारखंड जा रहा हूँ, तो मुझे बार बार मन में ये चिंता और डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि किसी दिन ट्रैवल करने की वजह से और वहाँ होने की वजह से मैं ये एपिसोड मिस ना करूँ। तो मैं आपको सिंसियरली ये बताना चाहता हूँ कि मैं कोशिश करूँगा कि ये एपिसोड मिस ना हो और चाहे मैं यहाँ रहूँ या अपने होम टाउन जमशेदपुर में रहूँ, क्राइम की ये कहानी आप लोगों तक पहुँचाने की भरसक कोशिश करूँगा। अगर किसी दिन मिस हो गया तो मैं पहले से उसके लिए माफ़ी भी मांगना चाहूँगा आप सबसे। और दूसरा ये कि कल मैं ट्रैवल कर रहा हूँ तो कल के लिए जो कहानी है वो मैं आज ही रिकॉर्ड भी करूँगा, ताकि आप लोगों को, आप आप लोगों के साथ ये जो बातचीत का सिलसिला है, ये जो कन्वर्सेशन है, ये बंद ना हो पाए। तो फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।